अब सब लोगों को मेरा नमस्कार आज सुप्रीम कोट का जो ओर्डर आया है ये कई माइनों में बहुत ही एतिहासिक ओर्डर है दिल्ली के लोगों की बहुत बड़ी जीत है दिल्ली के लोगों के साथ जो भी तक अन्याए होता आया उनके साथ माननिय सुप्रीम कोट ने न्याए किया है आज से आठ साल पहले 23 मई 2015 को हमारी 14 फरवरी 2015 को सरकार बनी थी फरवरी मार्च अप्रेल मई तीन महीने के अंदर सरकार बनने के तीन महीने के अंदर ही जैसी हमारी सरकार बनी 67 सीट आई तीन महीने के अंदर ही प्रधान मंत्री जी ने कादेश पारिद करवाया केंदर सरकार से कि दिल्ली के सर्विसेज के मामले आप दिल्ली की मुख्यमंत्री के पास नहीं रहेंगे वो LG के पास रहेंगे या केंदर सरकार के पास रहेंगे इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि दिल्ली सरकार में काम करने वाले जितने भी ऑफिसर हैं जितने भी करमचारी हैं उपर से लेके नीचे तक, आए सफसर से कलास ए से लेके कलास फोर करमचारी तक चपरासी तक सारे करमचारीों की ट्रानस्फर पूस्टिंग उनके डिस्प्लिडिज़ पूसीसिडिंग्स नई अपॉइंटमेंट, पोस्ट क्रियेट करना, पोस्ट अबॉलिश करना, पक्के करना, ये सारा जो है ये अब दिल्ली की चुनी हुई सरकार के पास नहीं होगा यानि कि अगर मैं मुख्य मंतरी मेरे सामने कोई करमचारी रिश्वत ले रहा है, मैं उसे सुस्पेंड भी नहीं कर सकता, मैं उसकी ट्रांसफर weapon कर सकता एजुकेशन सेक्रेटरी कौन होगा ये हम नहीं तैक कर सकते हैं हेल्थ सेक्रेटरी कौन होगा ये हम नहीं तैक कर सकते हैं ये आदेश प्रधानमंत्री जी ने 23 मई 2015 को पारित किया आठ साल हो गए इस दौरान इस आदेश को इस्तिमाल करके दिल्ली के कामों को जान बूज के रोका गया हम दिल्ली में स्कूल अच्छे करना चाहते थे तो वो जान बूज के ऐसा एजूकेशन सेक्रेटरी बिठाएंगे जो की काम ना करे हम अगर महलक लेनिक बनाना चाहते हैं तो जान बूज के ऐसा हेल्थ सेक्रेटरी बनाया जाएगा जो की काम ना करे जान बूज के ऐसा फ़नेंस सेक्रेटरी बिठाया जाएगा जो हर चीज के अंदर अडंगाड आए तो इसको इस्तिमाल करके दिल्ली के हर काम को रोका गया एक तरह से मेरे दोनों हाथ बांध दिये गए पीछे और मुझे नदी में फैंक दिया गया कि अब तैरो ये तो उपर वाले का शुकर है कि दोनों हाथ बंदे हुए होने के बावजूद भी हम किसी तरह से तैरते रहे और उपर वाला हमारा साथ देता रहा है इन सारी कठिनाईयों के बावजूद दिल्ली के अंदर हम लोगों ने इतना शानदार काम किया पिछले आठ साल के अंदर तो आप सोच सकते हैं कि अगर हमें हमारे पास पूरी पावर होती तो हम कितना ज़्यादा काम कर सकते थे आज हम सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस चंडरिचूड के जो और चारों जजजज़ हैं उस बेंच में समविधान पीठ में उन सब के तहे दिल से शुक्रिया दा करते हैं कि उन्होंने हमारे साथ नयाय किया मैं दिल्ली की जनता को केवल बधाई देना चाहता हूँ और उनका शुक्रिया करना चाहता हूँ कि जो इतना लंबा संघर्ष था उस संघर्ष में दिल्ली की जनता ने मेरा साथ दिया दिल्ली की जनता के साथ के बिना मैं कुछ नहीं कर सकता था आज जो ये इतनी बड़ी जीत हुई है ये उन्हीं के आशिरवाद दिल्ली की जनता के आशिरवाद उनके साथ का उनके सहयोग का नतीजा है कदम कदम पे उन्होंने मेरा साथ दिया दिल्ली की जंता ने अब हमें एक बहुत बड़ा मौका मिला है दिल्ली का काम जो है अब ये 10 गुना स्पीड से होगा आज की आदेश के बार बहुत बड़े-बड़े काम होंगे अब दिल्ली के अंदर जो सोच भी नहीं सकते सबसे इंपॉर्टेंट है हमें एक ऐसा प्रशासन देना है दिल्ली के लोगों को जो की रेस्पॉंसिव हो जो की जनता की जरूरतों के प्रती सिंपथेटी को कंपैशनेट हो तो अगले कुछ दिनों के अंदर आप देखेंगे बहुत प्रशासनिक फेर बदल होगा कई सारे ऑफिसर्ज को करमचारियों को ट्रांसफर किया जाएगा इस आधार पे कि उन्होंने अभी तक कैसा काम किया कुछ ऐसे ऑफिसर्ज हैं कुछ ऐसे करमचारिय हैं जिन्होंने पिछले कुछ महीनों में एक डेड़ साल में दिल्ली की जनता के काम रोके कुछ ऐसे आफिसर्ज हैं जिननों ने दिल्ली में महला क्लिनिक में दवाईयां बंद करा दी अस्पतालों के अंदर दवाईयां बंद करा दी जल बोर्ड की पेमेंट रोके कईजे के पानी बंद करा दिया ऐसे करमचारियों को आफिसर्ज को चिन्नित करके उनको अपने कर्मों का फल तो भुगतना पड़ेगा लेकिन बहुत सारे ऐसे करमचारी और ओफिसस हैं जो बहुत घुटन महसूस कर रहे थे इमानदार लोग हैं काम करना चाहते हैं उन सारे करमचारियों को उन सारे ओफिसस को मौका मिलेगा काम करने का उन सब को जो डेड़वुड है जो करप्ट है जो इनेफिशेंट है उनको अच्छी पोस्टों से हटा के साइड किया जाएगा और जो अच्छे हैं, एफिशेंट हैं, इमानदार हैं रेस्पॉंसिव हैं, कमपैशनेट हैं उन लोगों को, उन सारे अधिकारियों को और करमचारियों को मौका दिया जाएगा कि वो दिल्ली की जनता की सेवा कर सकें सारे प्रशासनिक सिस्टम को भी दुरुस्त किया जाएगा ये सारा सिस्टम भी सडा गला सिस्टम है ऐसा सिस्टम बनाया जाएगा जो जनता के प्रती जवाब दे हो और जनता के लिए responsive हो जनता की जरूरतों के प्रती responsive हो तो विवस्था के अंदर जितनी कमिया हैं इन सारी कमियों को दूर किया जाएगा तो पूरे system को और officers को और करमचारियों को जनता के प्रती जवाब दे बनाये जाएगा और जनता के ल responsive compassionate and accountable government ये हम चाहते हैं दिल्ली जैसे दिल्ली ने पूरे देश को शिक्षा का मॉडल दिया, हेल्थ का मॉडल दिया अब एक ऐसे governance का administration का मॉडल हम जंता के सामने रखेंगे, मैं देखता हूं कि कई ऐसी posts हैं जिनकी जरूरत नहीं है, उनमें कोई भी करमचारी या धिकारी बैठके जनता की चार अड़चने ही लगाता है, अगर वो ना रहे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो ऐसी posts को चिन्नित करके, या तो उन्हें खाली छोड़ा जाएगा, या उन्हें अबॉलिश कर दिया जाएगा, जहां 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 ज़्यादा posts की ज़रूरत है, वहां ज़्यादा posts क्रियेट की जाएंगी, अब पंजाब के अंदर हम एक अच्छे law and order कानून व्यवस्था लागू कर रहे हैं, उसे तरह से दिल्ली अब कुशल प्रशासन का एक model पूरे देश के सामने देगा, मैं एक बड़ फिर से दिल्ली की जनता का बहुत बहुत आभार विक्त करना चाहता हूं, जिन्हों ने पूरे संघर्ष में हम लोगों का साथ दिया, अगर हैं जी, बिल्कुल होगे, सर्विसेज आने के बाद हम नई पोस्ट क्रियेट कर सकते हैं, गुरानी पोस्ट से बॉलिश कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, अभी चुनी हुई सरकार के पास नहीं है, लेकिन विजिलेंस अब आ गया है, तो जो लोग अगर गलत काम करेंगे, भृष्टाचार करेंगे, कानून के हिसाफ से काम नहीं करेंगे, उनके उपर विजिलेंस के कारवाई डिसिप्लिर प्रसीडिंग्स, विजिलेंस प्रसीडिंग्स की जा सकती है, पावर आ गई है, जिम्मेदा देखिए, जब भी जन्ता वोट देती थी, तो वो तो यही कहती थी, जी हमने तो केजरिवाल को वोट दे दी, अब केजरिवाल जाने पावर है कि नहीं है उसके पास, जन्ता को कि विचारों को क्या पता TBR क्या होता है, आर्टिकल 239AA4 क्या होता है, उनको क्या पता विचारों को, जन्ता तो वोट दे देती है, लेकिन हमारे पास पहले उन जिम्मेदारियों को पूरा करने की पावर नी थी, शक्ती नी थी, अब शक्ती दे दी है सुप्रिंग कोट ने, इसे बहुत सारे काम हैं जो पिछले कई सालों में अटके है, पिछले एक साल के अंदर तो आपने देखा कि किस तरह से, पिछले साल लास्ट के महीने नवंबर तक आते आते, महला क्लिनिक के अंदर लैब टेस्क्स बंद हो गए थे, दवाईयां बंद हो गई थी, जल बोर्ड जो है, बजट, असेंबली ने बजट पास कर दिया, लेकिन कुछ आफिसर जो हैं वो बजट रिलीज नहीं कर रहे थे, हर डिपार्टमेंट का गला घूट दिया गया था, अफसरों को के जरीए, वो अब बंद हो जाएगा, अब जितने जो असेंबली के अंदर हम बजट प्रेजेंट करते हैं, और जो जनता की बात रखते हैं, वो सारी चीजें अब हम कर पाएंगे, ज़रूर बनाएंगे, आने वाले टाइम में मीटिंग्स दो होती रहेंगे, वो फैसले कई सारे गलत हैं, इन फैक्ट कई सारे तो सुप्रिंग कोट में पंडिंग है, कल एल्डर मेन का केस आ रहा है सुप्रिंग कोट के अंदर, ट्यूजडे कोट डी आर्सी के चेर्मेन की अपॉइंटमेंट का केस आ रहा है, फिल्लेंड जो हमारे टीचर्स को नहीं जाने दिया, उसका केस सुप्रिंग कोट के अंदर पेंडिंग है, जब मेंशन ही किया था हमने ये केसेस तीनों तो सुप्रिंग कोट की टिपनी काफी तल्क थी, कि ये कैसे अल्जी साब रोख सकते हैं, एल्डर मेन की अपॉइंटमेंट बिल्कुल गलत हुई है, जो DRC के चेर्मेन चार महीने से फाइल एल्जी साब के पास पड़ी हुई थी, एल्जी साब ने अपॉइंटमेंट नहीं होने दी, तो हमें सुप्रिंग कोट जाना पड़ा, मैं ये कहना चाहता हूं कि केंदर सरकार एक तरह से प्रधान मंतरी जी खास्तों एक तरह से पिता समान होते हैं, जैसे परिवार में पिता होता है, पिता समान होते हैं पिता की जिम्मेदारी होती है कि सारे बच्चों को अच्छे से उनका पालन पोश्चन करें अगर दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है तो वो हमारे भी प्रधान मंतरी हैं हम भी उन्हीं की तरफ देखते हैं चाहिए बीजेपी की किसी राजी में सरकार है किसी में कॉंग्रेस की सरकार है किसी में आम आदमी पार्टी की सरकार है वो सारे के सारे प्रधान मंतरी को एक तरह से पिता समान देखते हैं कि ये कोई मुसीवत आएगी तो हमारी मदद करेंगे लेकिन अगर जैसे ये 23 मई 2015 को आदेश पारिद करके दिल्ली सरकार की पावर चीन ली गई आठ साल तक हमें बिना पावर के काम करना पड़ा, काम रुक गया, किसका फायदा हुआ? आज सुप्रीं कोट ने साबित कर दिया कि ये गलत था ये ओर्डर, बिलकुल गैर समविधानिक ओर्डर था, जितनी सख्त लैंग्विज के अंदर सुप्रीं कोट ने बोला है, उससे ये साफ जाहिर है कि ये ओर्डर के अंदर सरकार का बिलकुल गलत था, तो इतना गलत ओर और उन्होंने पास किया तो उसका मतलब तो यही था कि आम आदमी पार्टी की दिल्ली की सरकार को फेल करना उसका मकसद था और तो कोई मकसद नहीं था देश का तो भला नहीं हुआ दिल्ली का तो भला नहीं हुआ केवल और केवल लोगों का नुकसान हुआ यह नहीं करना च कि वो देखेंगे अभी तो और यह जब उनका आशिरवाद लेने जा रहे हैं तो सारी चीजियों पर आशिरवाद है जी मिलके काम करेंगे मेरे खहल से यह जाए और पार लारजर वेंज नहीं आज उन्होंने क्लियर कर दिया और फाइब जॉच्च तो और पार्टा जिंसल अग één मेरी अब उनसे यही निवेदन है या रभ हमें काम करने दो इतना टाइम तो खराग कर दिया अगर आपने दिल्ली पे राज करना है तो दिल्ली के लोगों का दिल जीतो ना कि अगली बार आम आदमी पार्टी को वोटी ना दें लोग ऐसा काम करो मतलब काम में टांग क्यों उड़ा रहे हो जब तक हमारी सरकार है हमें काम करने दो कल तुम जीत लेना तुम काम कर लेना टांग तो नहीं अड़ानी चाहिए अभी आया नहीं कानून के अंदर एलजी साब के पास साथ दिन का टाइन होता है तो वो भी मैं आज उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि साथ दिन में क्लियर करना चालो करें मैंने उसको पूरा पढ़ानी है मैं अपना फैसला सुनने के बाद मैं थैंक यू सो मच अजया उनसे के लिए ए भी मैं बाद प्रणों अच्वेस्ट प्रणों है